गुड मॉर्निंग, कैसे हो? अब मेरी एक बात सुनो, उसके बाद दोबारा पढ़ने चाहे बैठना, सब कुछ छोड़ दो पांच मिनट के लिए, पूरा मेरे साथ जरा कंसंट्रेट करो। लास्ट अभी आपको अपनी लाइफ में कौन सा टाइम लगता है कि जहां तक आपकी लाइफ बहुत स्मूथली चल रही थी, इसके बाद Disturb Ho Gayee है? एक बार सोचो कि क्या ग्रेजुएशन होने तक, प्लस टू होने तक, अगर एज वाइज सोचें ट्वेंटी इयर्स, क्या लग रहा है आपको? ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, क्या ट्वेंटी टू के बाद लाइफ Disturb हुई है या ट्वेंटी वन के बाद Disturb हुई है? जहां तक आपको लगता है कि आपकी लाइफ स्मूथ थी, अब वो टाइम जरा अपने माइंड में, चाहे अभी चाहे वीडियो के बाद, एक बार लेके आना। मेरी बात को अंडरस्टैंड करना। आज आपको बहुत अलग वे से मैं एक चीज समझाने लगा हूं। कुछ तो कैलकुलेशन होगी माइंड में कि इसके बाद सारा हिल गया सिस्टम, सारा काम खराब हो गया, Disturb हो गया हूं, माइंड सारा हिल चुका है। एक एग्जांपल ले लेता हूं, चलो, कि ट्वेंटी टू ईयर के बाद ये सारा मैं अपनी लाइफ से जो मेरी सेटिस्फैक्शन है वो खत्म हो गई ट्वेंटी टू ईयर के बाद। अभी कितने साल के हो? ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट, थर्टी, कितने हो? मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितने लगा लूं अभी फॉर द टाइम बीइंग इस एग्जांपल के लिए? पांच साल आगे कर लूं, ट्वेंटी सेवन ईयर्स की एज चलो मान लेता हूं फॉर एग्जांपल, चलो ट्वेंटी सेवन की एज मान के चलता हूं, बहुत सारे बच्चों की कम होगी, यहां इसके आसपास होगी या ज्यादा भी होगी। कितना टाइम अभी तक आपको लगता है कि वेस्ट हो गया? पांच साल, बहुत सारे बच्चों का कम भी होगा, कोई सोच रहे होंगे मेरा दो साल हो गया, मैं वो दो साल की वजह से Disturb हूं, मैं वो तीन साल की वजह से Disturb हूं, शायद कोई सात आठ साल की वजह से भी Disturb होगा। अब एक बार सोचो, लाइफ में एक पार्ट निकला आपका, जैसे मैं कह रहा हूं इक्कीस साल या बाईस साल, वो स्मूथ था, बीच में दो साल, तीन साल, पांच साल खराब हो गए, लेकिन क्या अब इन पांच सालों की वजह से बाकी की जो जिंदगी बची है वो सारी खराब कर दोगे? क्या उन सालों में से भी ये पांच के साथ कुछ ईयर्स खींच खींच के ऐड करते जाओगे कि पांच की जगह पर अगर छह हो गए, सात हो गए, तो जो बाकी बैलेंस लाइफ है फिर तो आपने वो भी खराब करनी शुरू कर दी। उसको क्यों खराब करें? अब ये पांच अगर खराब हो ही गए हैं, अब से ही समझदारी करें। तो इसमें अब आपको एक माइंड से सोच लेनी है कि मैं किसी स्टेप पर जल्दबाजी ना करूं, ठीक है। अपने लाइफ को जरा यहां पे एक बार स्टॉप करके, अगर आज आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से सुन रहे हो, एक बार दस पंद्रह मिनट लगा के सोचो कि अगर तीन चार पांच साल जो भी जिस बच्चे के खराब हो भी गए हैं, उसने सही वे से चीजों को नहीं लिया, अगर वो आज से अभी भी सीरियस है, तो it means अब आगे आने वाली लाइफ को तो अपने कंट्रोल में कर लो ना यार आप सभी।
ये सोचो कि एक दिन या दो दिन आप नहीं पढ़ पाते हो तो उस एक या दो दिन की जो कमी पेशी रह जाती है उसको आप आगे बैलेंस डेज में कहीं ना कहीं रिकवर करने की कोशिश करते हो, करते हो ना कि मैं इसको मैनेज कर लूंगा, बैलेंस कर लूंगा। दो दिन का नुकसान मैं आगे आने वाले पांच दिनों में दो दो तीन तीन चार चार घंटे एक्स्ट्रा बैठ जाऊंगा, लेकिन मैं पूरा कर लूंगा। क्या लाइफ में नहीं ये हो सकता? अगर कुछ लोग आपसे आगे निकल चुके हैं, आप इस चीज से डरते हो या घबराते हो कि अब मैं उनको कहां कंपीट कर पाऊंगा, कि सोचा कुछ था हो कुछ और गया, तो वो अगर फर्स्ट स्टेप में सब कुछ निकल चुके हैं, वो तो एक साल में एक साल जितना ही काम करेंगे, क्योंकि उनकी तो सक्सेस नॉर्मल वे में चल रही है। उनको क्या पता कि पीछे से कौन परेशान बंदा आ रहा है जो एक साल में तीन तीन साल का काम करके उनको एक मिनट में ओवरटेक कर जाएगा। लेकिन बात यह है कि अगर माइंड में ये चीज अगर आप आज सोच रहे हो कि हाँ ठीक है मैं आज से ये डिसीजन लेता हूं, अगर ले रहे हो पहली बात तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि हाँ मैं सबको ओवरटेक करूंगा, मुझे बताना आज से। लेकिन अब एक चीज ये भी सोचो, अगर ये चीज पॉजिटिवली ले रहे हो मेरी बात को, ऐसा करने वाले हो, तो वो दिन आज ही स्टार्ट होता है। कहते हैं आज के दिन को अच्छा करोगे तभी फ्यूचर सुधरेगा। हम कह देते हैं फ्यूचर में मैं अच्छा करूंगा, फ्यूचर मेरा अच्छा होगा। फ्यूचर अच्छे होने का क्या मतलब है? प्रेजेंट को अच्छा करो। अगर आपका प्रेजेंट बिल्कुल साफ है, इट मीन सारी लाइफ आगे साफ है। ठीक है, तो चलो सुबह इतना ही रखता हूं, आपने पढ़ना भी है मेरे साथ, वो वादा जरूर करना कि क्या आप ये ओवरटेक करने वाले हो या नहीं करने वाले हो। याद से वीडियो को लाइक कर दिया करो ताकि बच्चों के ज्यादा से ज्यादा बच्चों को ये वीडियो फिर रेफर होती है जितने ज्यादा लाइक्स आते हैं। ठीक है जी, ऑल द बेस्ट, दोबारा मिलूंगा आपको शाम को। Thank you so much.